जब Vikash Gupta ने Priyank Sharma और अपने रिश्ते को लेकर किया खुलासा, तब से Priyank Sharma को ट्रोलर्स कर रहे हैं उनकी सेक्सुअलिटी को लेकर ट्रोल। अब Priyank Sharma का आया है मुंह तोड़ करारा जवाब ट्रोलर्स के लिए। क्या है वो जवाब, बताऊंगी आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं स्निग्धा, स्वागत करती हूं आप सभी का हमारे चैनल पर। जिस तरीके से बीते एपिसोड में आपने देखा था कि Vikash Gupta ने ये बयां की है कि अपने रिलेशनशिप के बारे में उन्होंने दास्ता बताया है, उन्होंने नाम का खुलासा नहीं किया था, बस ये कहा था कि इस वो कंटेस्टेंट BIG बॉस का भी हिस्सा रह चुका था। ऐसे में हम दोनों के रिश्ते काफ़ी ज़्यादा हद तक रहे हैं और BIG बॉस में आने के पहले भी मैं उस रिश्तों को झेलता आया हूं और मैं अब तक उस रिश्ते को बर्दाश्त कर रहा हूं। ऐसे में BIG बॉस के घर के अंदर नेशनल टेलीविजन पर Vikash Gupta ने नाम तो नहीं लिया था, लेकिन जिस तरीके से उन्होंने ये रिवील किया, ये खुलासा किया कि वो सदस्य BIG बॉस का भी कंटेस्टेंट रह चुका है, तो ये क्लियर था कि Vikash Gupta के साथ खास तौर पर रिलेशन Priyank Sharma के साथ देखे गए हैं। सभी ने समझ लिया और उसके बाद ट्रोलर्स ने लगातार Priyank Sharma को कर दिया ट्रोल, जिसके बाद Priyank Sharma ने दिया है हेटर्स को मुंह तोड़ जवाब। Priyank Sharma कहते हैं, ऐसा उसने मेरे बारे में कहा, कब, क्यों और कैसे कहा। जो वाइब से उसने मुझे वहां पर बोला है, सेम वाइब उसे मुझे मेरे सामने आकर भी बोलना होगा और मुझसे टकराना होगा। यानी कि इनडायरेक्टली Priyank Sharma ने अपने एक पिक्चर के साथ ये कुछ कैप्शन लिखे हैं। इनडायरेक्टली उन्होंने Vikash Gupta को टारगेट कर ये कहा है कि जब सामने आएंगे तो टकराएंगे और बातें सामने से खुलकर होगी। जो वाइब्स के साथ उसके घर के अंदर आपने बोला है, वही वाइब्स के साथ मेरे सामने आकर बोलना होगा, मेरा सामना करना होगा। आपको बता दें कि Vikash Gupta ने यहाँ तक ये भी कहा था कि जब मैं बाहर जाऊंगा तो नहीं छोड़ूंगा। तो इस तरीके से क्लैशेस देखे गए हैं जो Vikash Gupta और Priyank Sharma के बीच, वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंस है। ऐसे में Priyank Sharma की सेक्सुअलिटी पर भी ट्रोलर्स ने सवाल खड़े कर दिए हैं। यहाँ तक कि Priyank Sharma ने एक लंबा चौड़ा पोस्ट भी किया है। उस एक गाने के तौर पर उन्होंने बहुत ही आ, अलग तरीके से उन्होंने Vikash Gupta पर सवाल उठा दिए हैं, सवाल खड़े कर दिए हैं। अब देखना ये दिलचस्प होगा कि जब Vikash Gupta घर से बाहर आएंगे तो Priyank Sharma और Vikash Gupta का कैसे होगा आमना सामना, क्या होगा इनके बीच, ये देखना दिलचस्प होगा। वेल गाइज, आपको क्या लगता है, क्या Vikash Gupta वाकई सही है या फिर Priyank Sharma सही है अपने जगह पे? इन दोनों को लेकर आपकी क्या है राय? Priyank Sharma और Vikash Gupta के रिलेशनशिप को लेकर आपकी क्या है राय? कमेंट करके बताएं हमारे कमेंट सेक्शन में। तमाम बॉलीवुड और टीवी दुनिया से जुड़ी हर एक खबरों के लिए देखते रहिए हमारा चैनल।